कुछ नाम होते हैं जो शहरों के नाम से पहचाने जाते हैं कि ये शहर है, इसमें ये ये नाम है, और कुछ नाम ऐसे होते हैं जिनसे शहर पहचान रखते हैं। ऐसे बहुत कम नाम होते हैं और ऐसे ही Gaurishankar Agrawal जी हमारे साथ हैं। गौरीशंकर जी, बहुत बहुत स्वागत करता हूं मैं आपका Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh के इस मंच पर। अच्छी बात यह है कि गौरीशंकर जी आज मुलाकात आपसे हो गई, बात हो गई। परसों तो सर जेल जाने की तैयारी कर रहे हैं सोलह मई को। आ, ऐसा क्या है अभी सरकार का काम पसंद नहीं आ रहा जो आप जेल भरो आंदोलन की तरफ बढ़ रहे हैं?
देखिए, प्रजातंत्र में बहुत सारे के मौलिक अधिकार जनता को प्राप्त हैं और विशेष करके सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक क्षेत्र के लोग समय-समय पर अपनी बातों को जनता तक पहुंचाने के लिए और प्रदर्शन, धरना, आंदोलन इस प्रकार का कार्य करते रहते हैं। पहले भी कार्यक्रम होते रहे हैं भारतीय जनता पार्टी की पंद्रह साल की सरकार में। तो हम लोग जब विपक्ष के लोग आवेदन करते थे तो कलेक्टर उनको अनुमति दे देता था, इस स्थान पे आप कार्यक्रम कर सकते हैं। अभी पता नहीं क्या हुआ, नींद से ये सरकार जागी है कि उन्होंने एक सर्कुलर जारी कर दिया कि 18 पॉइंट्स के आपको जानकारी देते हुए उसमें एफिडेविट देना है और एफिडेविट में ये लिखना है कि अगर इसमें इन 18 में से किसी भी बात का वायलेशन होगा तो उसके लिए वह स्वयं जिम्मेदार होगा, आयोजक जो है।
आयोजक
तो कुल मिलाकर के ऐसा क्या डर हो गया सरकार को कि विरोध की बात को सुनने से क्या उनकी कुर्सी खिसक रही थी, उसके लिए 22 अप्रैल को उनको आदेश जारी करना पड़ा।
अभी बीजेपी प्रभारी डी पुरंदेश्वरी और नितिन नवीन जी सह प्रभारी छत्तीसगढ़ दौरे पर लगातार है, चुनाव नजदीक आ रहे हैं। एक बयान आया नितिन नवीन जी का और मैं उस वक्त उन, मैंने उनका फ़ोन भी लिया था, अब से कुछ दिन पहले की बात है। तो उन्होंने एक बयान दिया, उन्होंने कहा कि छत्तीसगढ़ में बीजेपी का चेहरा होंगे पीएम मोदी और कमल का निशान होगा। तो कमल का निशान तो पहले भी था, लेकिन चेहरा कोई स्थानीय क्यों नहीं? आपको अगर रमन सिंह को फिर से चेहरा नहीं बनाना है तो हमारे पास Gaurishankar Agrawal जी हैं, चेहरा बनाइए। हमारे पास बृजमोहन अग्रवाल हैं, अजय चंद्राकर हैं, एक से एक बड़े नेता हैं।
आप
आप इतने बड़े सीनियर नेता हैं सर, तो चेहरा क्यों नहीं बना सकते?
मुझे
आपको चाहिए कि नहीं चाहिए ऐसा कोई चेहरा? तो हाँ ताली बजा के बताइए कुछ ऐसा एक आपके स्थानीय क्यों नहीं होना चाहिए?
मुझे मुझे आपको फिर से स्मरण कराना पड़ेगा, भारतीय जनता पार्टी ने कभी भी किसी चेहरे को सामने रख करके कभी चुनाव नहीं लड़ा, एक भी चुनाव में नहीं हुआ।
बिल्कुल सर।
चुनाव के रिजल्ट आने के बाद विधायक दल बैठ करके और हमारा केंद्रीय पार्लियामेंट्री बोर्ड जो है उसके बाद उस चीज़ पे मुहर लगाती है, वो मुख्यमंत्री बनता है।
रहा सवाल, नितिन नबीन जी ने बोला कि नरेंद्र मोदी जी चेहरा रहेंगे, तो क्या आप नहीं मानते पूरे हिंदुस्तान में भारतीय जनता पार्टी का चेहरा नरेंद्र मोदी है? अगर छत्तीसगढ़ के लिए भी रहेंगे तो क्या इसमें क्या गलती हो जाएगी? अभी चार पांच स्टेट्स में चुनाव हुए, क्या मोदी जी वहाँ के चेहरे नहीं थे क्या? थे, क्योंकि हमारे सर्वोच्च नेता हैं और जनता के विश्वास को उन्होंने कायम रखा है।
तो बात तो अधूरी रह गई सर। गौरीशंकर अग्रवाल जी अगर चेहरा होंगे तो उसमें क्या आपत्ति है?
गौरी शंकर अग्रवाल जैसे हमारे पार्टी में हजारों कार्यकर्ता हैं जो उस पद तक पहुंच सकते हैं। ऐसा नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी में एक ही चेहरा है। भारतीय जनता पार्टी का जिसको भी दायित्व मिलेगा उस कार्य को और पूरी ईमानदारी और निष्ठा के साथ, और जिस प्रकार से पंद्रह साल में डॉक्टर रमन सिंह जी ने छत्तीसगढ़ के नक्शे को बदलने का प्रयास किया, छत्तीसगढ़ को तेजी से विकास के रास्ते पर ले जाने का काम किया, कोई भी कार्यकर्ता बनेगा तो वो भी वही काम करेगा।
जब मैंने चेहरे की बात की तो आपने कहा कि बीजेपी चेहरे घोषित नहीं करती। उत्तराखंड में भगत सिंह कोश्यारी, उसके बाद फिर अपने ब्रिगेडियर साहब, इधर यूपी में योगी साहब, तो दो कैटेगरी है क्या कि कुछ राज्यों में जहां चेहरा प्रोजेक्ट करना है वहां चेहरा प्रोजेक्ट कर दिया जाता है और जहां नहीं करना है वहां पीएम मोदी चेहरा।
अधिकांश राज्यों में ऐसी परंपरा नहीं है। उत्तर प्रदेश एक्सेप्शन था। उत्तर प्रदेश में योगी जी वास्तव में, और जिस प्रकार का चेहरा भाजपा का बना, जिस प्रकार के देश के लिए चेहरा नरेंद्र मोदी जी हैं, उसी प्रकार से यूपी के लिए और योगी जी का चेहरा निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी के लिए और ठीक था, इसलिए वहाँ का चेहरा घोषित हुआ।
ठीक, ये एक सवाल इसलिए पूछ रहा हूं सर मैं आपसे, यहाँ हम स्थानीय चेहरा नहीं बता रहे हैं अभी, और उधर भूपेश बघेल कांग्रेस के जो टॉप लीडरशिप हैं उनमें उनका चेहरा शामिल होता रहा। हमने कल एक तस्वीर देखी, राजस्थान में एक चिंतन शिविर हुआ, पहली पंक्ति में मैंने देखा वो फोटो, राहुल गांधी बैठे हुए हैं, गुलाम नबी आज़ाद बैठे हुए हैं और उसके बाद भूपेश बघेल बैठे हुए हैं। तो जो टॉप लीडरशिप है, जो थिंक टैंक कहलाता है, उसमें भूपेश बघेल वहाँ। और हमने देखा कि जब पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए तो सीएम उन राज्यों में गए, कहीं वो आ, आ, कुछ कोई जिम्मेदारी निभा रहे थे, कहीं सीनियर ऑब्जर्वर थे, कहीं और बड़ी जिम्मेदारी थी उनके पास। तो क्या वो एक चेहरा है जो पार्टी में और ज्यादा आगे बढ़ता जा रहा है और यहाँ हम एक स्थानीय चेहरा तक नहीं दे पा रहे हैं? क्या ये एक नेगेटिव इंप्रेशन नहीं जाएगा जनता में तेज के सामने सर?
अगर छत्तीसगढ़ के किसी व्यक्ति को क्या है, किसी भी पार्टी में अच्छा स्थान मिलता है, सम्मान मिलता है, तो हम उसका स्वागत करते हैं, उसकी प्रशंसा करते हैं, इसमें किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है।
ये ताली होनी चाहिए इसके लिए। ये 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 है वो चीज balodabazar की जिसको हम जानते हैं।
लेकिन ये उनके पार्टी की, हाँ बिल्कुल जोर से तारीफ मैं भी बजा रहा हूँ।
और सर ताली तो बजवा लूं पहले एक बार, बजाइए, जोर से बजाइए। ठीक, हाँ सर, सर बच गई।
बच गई। <laughs> नहीं, ठीक है। मतलब देखिए, आज अगर छत्तीसगढ़ का कोई छात्र और बहुत अच्छा अच्छे किसी पोस्ट को होल्ड करके कहीं पे नाम कमाता है, हर छत्तीसगढ़ वासियों को उसमें खुशी होती है। किसी को अवार्ड मिलता है, कोई प्रतिभा संपन्न व्यक्ति जो है उसको नेशनल अवार्ड्स मिलते हैं, पद्मश्री, तो हम ऐसे सभी लोगों का सम्मान करते रहेंगे। रहा, लग, रहा सवाल राजनीतिक क्षेत्र का, तो राजनीतिक क्षेत्र में हम दुश्मनी करने के लिए नहीं हैं। पहली बात तो ये मैं क्लियर कर दूं, राजनीतिक क्षेत्र में हम अपने विचार को, अपने कार्यक्रमों को लेकर के जनता के बीच में जाते हैं। जनता जिस बातों को पसंद करती है, जिस पर विश्वास करती है, उसके आधार पर वोट देती है। कभी हम सरकार में आते हैं, कभी विपक्ष में आते हैं, लेकिन विपक्ष में आते हैं, हार भी जाते हैं, उसके बाद भी धन्यवाद हम जनता का हमेशा करते रहे हैं। इसलिए चेहरा बड़ा भूपेश जी का है तो स्वागत है। हम छोटे चेहरे के आधार पर भी चुनाव लड़ सकते हैं और जनता अंतिम फैसला करने वाली है कि कौन आने वाले 2023 के चुनाव में इस प्रदेश का नेतृत्व करेगा।
मुकाबला कोई भी हो, अगर प्रतिस्पर्धी मजबूत है तो फिर मजा आता है। आ, आप पहले आरोप लगाते रहे हैं, मतलब आपसे, सिर्फ आपसे नहीं, बीजेपी से है कि कपिल सिब्बल साहब कांग्रेस के बड़े नेता हैं, राम मंदिर पर सुनवाई हो रही है तो वो सुनवाई टालना चाहते हैं, कोर्ट में याचिका लगाते हैं, ये कांग्रेस का चरित्र है, राम और सब वो सब उसमें आता रहा। लेकिन यहाँ तो मुख्यमंत्री राम वन गमन पथ के लिए आगे बढ़ रहे हैं। राम हमारे भांचा हैं छत्तीसगढ़ के, कौशल्या हमारी माता हैं, मंदिर चंद्रखुरी में कितना शानदार बनाया गया। तो ये तो वो चीज़ है जिस पर आप कपिल सिब्बल को कोसा करते थे, कांग्रेस को कोसा करते थे, और मुख्यमंत्री तो इन चीज़ों को आगे बढ़ा रहे हैं। तो आपको अच्छा लगता है कि हाँ, एक है चेहरा ऐसा जो कम से कम उन चीज़ों को मान्यता देता है, उन चीज़ों को बढ़ावा दे रहा है जिन पर आज तक हम जोर देते रहे और जब दो सांसदों की पार्टी थी हम तब से कहते रहे कि हमारी परंपरा इसको आगे बढ़ना चाहिए।
हमारी आपत्ति उनके कार्यों पर नहीं है, हमारी आपत्ति उनके दिखावा से है कि कोर्ट के ऊपर जनेऊ पहन करके और जा करके दिखाते हैं कि मैं ब्राह्मण हूँ। हमारे को आपत्ति इस बात से है कि मन में कुछ है और ऊपर कुछ दिखा रहे हो। भारतीय जनता पार्टी के जो मुद्दे हैं वो आप छीनने के प्रयास करने में लगे हुए हैं, लेकिन जनता को मालूम है कि राम मंदिर के निर्माण के लिए व्यवधान किसने किसने पैदा किया। आज राम मंदिर बन रहा है तो उसके लिए स्वागत है। आज छत्तीसगढ़ में राम वन गमन पथ के निर्माण की बात हुई, क्या भारतीय जनता पार्टी ने उसकी शुरुआत नहीं की थी? की थी। बहुत सी योजनाएं जो है वो मूर्त रूप ले नहीं पाई, लेकिन जो भी है जैसा भी है, अगर कौशल्या का राम मंदिर भव्य बन रहा है, राम वन गमन पथ में अच्छी व्यवस्थाएं हो रही है, तो उसका किसी प्रकार का भारतीय जनता पार्टी ने विरोध नहीं किया है। लेकिन इनको अपने दिल में राम को रखने की आवश्यकता है। अगर दिल में भी जिस दिन इनका राम आ जाएगा उस दिन भारतीय जनता पार्टी इनको माला पहनाएगी।
जो आपकी सांस्कृतिक संस्था है आरएसएस, क्योंकि राजनीतिक विंग तो है नहीं वो, तो वो तो माला वाला पहना चुकी है गोधन न्याय योजना को लेके, बहुत बढ़िया काम किया आपने गाय को लेके, तो आपने कहा कि हम माला पहनाएंगे, लेकिन आरएसएस तो माला पहना दी। और दूसरा ये मुद्दा आपका था, गाय, गोबर, राम, तो इस पर जब सरकार आगे बढ़ी है किसानों से गाय खरीद, हाँ जी सर,
देखिए देखिए ऐसा है, संघ क्षेत्र जो है उसके लिए किसी भी राजनीतिक पार्टी का कार्यकर्ता अछूत नहीं है। वो सारे हिंदुओं को संगठित करके और देश को परम वैभव की स्थिति पर ले जाना चाहती है, उसके प्रार्थना में लिखा हुआ है।
तो कांग्रेस आपसे ज्यादा संघ से क्यों टकराती है?
तो तो इसलिए इसलिए अगर भूपेश बघेल जी ने गोधन न्याय योजना चालू की, अगर संघ क्षेत्र को अच्छा लगा है तो क्यों स्वागत नहीं करना चाहिए? क्या हम डिक्टेट करेंगे उनको स्वागत मत करें? हमारी पैतृक संस्था है, मातृ संस्था है, हम लोग उसी पाठशाला से पढ़ करके यहाँ तक पहुँचे हैं। वो जो कुछ भी करते हैं उसका स्वागत है।
तो गोधन भी अच्छी है और अब गौमूत्र की भी खरीदी की बात चली है, गौमूत्र की भी खरीदी की बात चली है सर, एक कार्य योजना बनाई जाएगी उस पर।
आप इन सब योजनाओं की बात तो कर रहे हो, ठीक है, लेकिन जिस प्रकार से छोटे-छोटे बातों का बड़े-बड़े रूप में प्रचार करते हैं, क्या गेड़ी में चढ़ो, हरेली त्यौहार मनाओ, पहले नहीं मनाते थे? बोरे बासी खाने के लिए ऐसा उत्सव मना रहे हैं जिससे पूरे छत्तीसगढ़ के लोगों को बोरे बासी का अर्थ ही नहीं मालूम। मेरे को लगता है आदिम युग में छत्तीसगढ़ को ले जाने का प्रयास कर रहे हैं। कुछ दिनों बाद बोलेंगे जो राइस मिल है सबको बंद करके और ढेकी घर घर में लगवा दो, उससे चावल पैदा करो, उससे चावल मिलेगा, उसको खाओ, पौष्टिक भी रहेगा। कुछ दिनों बाद ऐसा बोल सकते हैं घर घर में जाता लगवा दो, उससे आटा बनाने का काम उससे करो। क्या जिस तेजी से और विज्ञान के कारण पूरा देश आगे बढ़ रहा है, हमारी सारी व्यवस्थाएं जो है इन छोटी-छोटी बातों में उलझे रहेगी। क्या आज इस बात की चर्चा करने की आवश्यकता नहीं है कि रमन सिंह की सरकार के, के समय स्काई योजना के तहत ऑप्टिकल फाइबर से जोड़ करके पूरे बस्तर को जोड़ने का प्रयास किया गया? क्या इस बात की चर्चा करने की जरूरत नहीं है कि छत्तीसगढ़ राज्य के निर्माण के बाद प्रथम मुख्यमंत्री अजीत जोगी के बनने के बाद छत्तीसगढ़ में कुछ कुल बीस हजार और शालाएं थी, वो बढ़ करके पैंसठ हजार हो गई। क्या इस बात की चर्चा करने की आवश्यकता नहीं है कि छत्तीसगढ़ में महाविद्यालय की संख्या 2003 में 180 थी जो 400 के आसपास हो गई? क्या इस बात की चर्चा करने की जरूरत नहीं है कि कनेक्टिविटी के क्षेत्र में पूरे छत्तीसगढ़ ने कीर्तिमान स्थापित किया? क्या इस बात की चर्चा करने की आवश्यकता नहीं है कि कोल के ट्रांसपोर्टेशन के लिए औद्योगिक घरानों को साथ में लेकर के रेलवे लाइन बिछाने का काम और पीपीपी मॉडल के माध्यम से शुरू हुआ। ये सारी बातें जो विकास से संबंधित बातें हैं, उससे ध्यान हटाने के लिए ये प्रपंच जो है इस प्रकार का किया जा रहा है कि मैं छत्तीसगढ़िया हूँ। क्या छत्तीसगढ़ में पैदा होने वाले सब छत्तीसगढ़िया नहीं है? लेकिन वो अपने आप को छत्तीसगढ़िया को बोलने का प्रयास करते हैं। शायद उनको डाउट है, शायद उनको भ्रम है कि लोग मेरे बारे में क्या सोच रहे होंगे।
सर, अभी मुख्यमंत्री का विधानसभा वार दौरा शुरू हो गया है और बलरामपुर से उसकी शुरुआत हुई। बीजेपी कह रही है कि अब आप इतना लेट हुए, इतना लेट अब आप जागे हैं। कांग्रेस कह रही है कि पहले काम करने का मौका दिया, आप देख रहे हैं कि कितना काम हुआ है, तो इसलिए मुख्यमंत्री खुद अब जनता के द्वार हैं।
अब इस बीच में समाचार पत्रों में छप-, छपा था कि छत्तीसगढ़ के कांग्रेस के 23 विधायकों का परफॉर्मेंस बहुत खराब है। उन 23 क्षेत्रों को पहले चिन्हित कर लें, वहां पहले जाएं।
तो इसमें सर इधर वाले भी हैं क्या, इधर balodabazar वाले?
मुझे मालूम नहीं है क्योंकि वो तो नाम नहीं छपा था, लेकिन 23 विधानसभा क्षेत्र इस प्रकार का छपा था।
इशारा तो दे दीजिए सर, इधर है कि नहीं है?
अब ये तो सुरेंद्र शर्मा जी आएंगे, पूछ लेना। हमारे थर्टी एट, थर्टी एट
15 को सर ने सब्सिडी दे दी,
चलिए, कम से कम 38 सीट में उनकी स्थिति और गंभीर है, कभी भी वहाँ पे दुर्घटना हो सकती है।
आराम से चलें, दुर्घटना, अ, संभावित क्षेत्र है। सर, 2 साल से भी कम वक्त रह गया, 1.5 साल रह गया करीब करीब विधानसभा चुनाव में। बहुत बड़ा जो 36 बिंदुओं में एक बहुत बड़ा जो मुद्दा था 18 में, वो था शराबबंदी का, जिसका आपने जिक्र भी किया। 1.5 साल में आपको लगता है संभव है? तब जबकि कोविड भी बीच में गया, ये भी कहा गया कि, अ, रेवेन्यू से भी हम जूझ रहे हैं और जनता की भलाई के लिए पैसा भी चाहिए। फिर आरोप ये लगता है कि केंद्र हमको जीएसटी की क्षतिपूर्ति नहीं देता, जून के बाद बनाए रखें, और अगर शराबबंदी कर दी तो फिर रेवेन्यू चला जाएगा। तो हो पाएगा सर?
देखिए, यहाँ पे बारदाने की व्यवस्था धान खरीदी के टाइम नहीं हुई तो केंद्र सरकार के कारण नहीं हुई। जूट कहाँ पे पैदा होता है, कहाँ पे बारदाना बनता है, ये छत्तीसगढ़ सरकार को अगर नहीं मालूम हो तो मैं एड्रेस दे देता हूँ उनको, क्योंकि मेरे काम में भी बारदाना लगता है। कोई भी बात जो निगेटिव है उसके लिए केंद्र सरकार जिम्मेदार है, और बाकी वाहवाही लूटने के लिए प्रदेश सरकार सामने खड़ी रहती है। मैं समझता हूँ कि ऐसा नज़रिया नहीं होना चाहिए। हम भी सरकार में थे उस समय, केंद्र में और दूसरे पार्टी की सरकार थी, लेकिन क्या भारतीय जनता पार्टी के लोग इस प्रकार का प्रधानमंत्री के ऊपर सीधा आरोप और प्रधानमंत्री को जिस भाषा में यहाँ के कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ताओं के द्वारा संबोधन होता है, ये हमने कभी किया है क्या?
यूपीए सर।
संस्कृति हमारी छत्तीसगढ़ की यही है कि वि-, विपक्ष का हो चाहे पक्ष का हो, अगर अपने से सम्माननीय है तो उसको साथ ठीक से व्यवहार होना चाहिए। लेकिन कांग्रेस की संस्कृति में ये सब चीज़ों को जोड़ लेंगे तो वो स्वागत है उनका भी।
शुचिता और नैतिकता का स्थान हमेशा सियासत में अपेक्षित है, होनी भी चाहिए और ये बहुत जरूरी है।
अब जैसे सुरेंद्र शर्मा जी बैठे हैं, कभी उनसे टकराव नहीं होता, इसलिए क्योंकि हम एक दूसरे का सम्मान करते हैं।
जी,
कांग्रेस में मैं तो इनको रोल मॉडल मानता हूं कि इस प्रकार के कांग्रेस होना चाहिए।
अभी सुरेंद्र जी आगे आएंगे। ये, ये, ये देखिए, ये एक मंजे हुए सियासतदान की बहुत अहम चीज है। पहले आधा घंटा पूरा आप सरकार की कमियां निकालिए, फिर बाद में कहिए कि बहुत अच्छे हैं सुरेंद्र जी। अब सुरेंद्र जी तय करेंगे आके कि बोलना क्या है और कैसे जवाब देना है। खैर, बहुत धन्यवाद है आपका गौरीशंकर अग्रवाल जी। और जितने बड़े चेहरे उतनी नजाकत है। मैं चाहूंगा कि आप प्लीज मंच पर रहें। प्रेरणा, धन्यवाद सर।
बहुत शुक्रिया सर।
बहुत बहुत धन्यवाद।
खबरों में बने रहने के लिए आप हमारे फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर सकते हैं। लेटेस्ट update के लिए आप हमारे यूट्यूब पेज को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और हाँ, बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।